नमस्कार दोस्तों, UPSC logix में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम देखेंगे भारतीय स्वतंत्रता संग्राम से जुड़े हुए कुछ सवाल। तो इस वीडियो में करीब 100 से ऊपर सवाल मैंने कवर किए हैं, सब वन लाइन फॉर्मेट में किए हैं, टू द पॉइंट किए हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आएगा। और दोस्तों, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, बेल नोटिफिकेशन दबाइए और वीडियोज़ को शेयर करिए। जितने ज़्यादा लोग देखते हैं तो उतनी मुझे खुशी मिलती है। तो चलिए बगैर देरी शुरुआत करते हैं भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किसने की? सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने 1876 में। किस कांग्रेसी नेता को भारत का महान वृद्ध व्यक्ति भी कहा जाता है? दादा भाई नारोजी को। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम कब और किसके काल में पारित हुआ? 1904 ईस्वी में लॉर्ड कर्जन के काल में। भारतीय सिविल सेवा में चुने जाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? सत्येंद्रनाथ टैगोर, और ये रविंद्रनाथ टैगोर के बड़े भाई थे। हर्मिट ऑफ शिमला किसे कहा जाता है? ए ओ ह्यूम को। पहली बार कौन सा भारतीय ब्रिटिश संसद के लिए निर्वाचित हुआ? दादा भाई नारोजी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम बैठक कहाँ हुई थी? मुंबई में। भारतीय संघ के संस्थापक कौन थे? सुरेंद्रनाथ बनर्जी। किसकी गिरफ्तारी के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने नया मोड़ लिया? बाल गंगाधर तिलक। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम बैठक में कितने लोगों ने भाग लिया? बहत्तर लोगों ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1905 ईस्वी के बनारस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। किस कांग्रेस नेता को नरम दलीय नेता नहीं माना जाता था? बाल गंगाधर तिलक को। बंगाल का विभाजन कब और किस वॉइसरॉय ने किया? 1905 ईस्वी में लॉर्ड कर्जन के द्वारा किया गया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन था? Badruddin Tyabji. British House of Commons का चुनाव सर्वप्रथम किस भारतीय ने लड़ा था? दादा भाई नारोजी ने। भारतीय कांग्रेस के साथ इंडियन एसोसिएशन का विलय कब हुआ? 1886 में। A nation in the making नामक पुस्तक किसने लिखी है? सुरेंद्रनाथ टैगोर ने। लैंड होल्डर्स सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? द्वारकानाथ टैगोर ने। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के 1905 से 1917 की अवधि क्या कहलाती है? उग्रवादी चरण। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? Doctor Annie Besant.
गदर पार्टी के संस्थापक नेता कौन थे? लाला हरदयाल। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं उसे लेके रहूंगा, यह किसने कहा था? बाल गंगाधर तिलक ने। मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स किस वर्ष में हुए थे? 1909 ईस्वी में। भारतीय परिषद अधिनियम 1909 का सर्वग्राह्य नाम क्या है? मॉर्ले मिंटो सुधार। भारत में गरम दलीय कौन थे जो बाद में एक योगी और दार्शनिक बन गए? अरबिंदो घोष। मैडम बीकाजी रुस्तम 1909 ईस्वी में पेरिस में कौन सा समाचार पत्र प्रकाशित करती थी? पेट्रियट। भारत में मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? 1906 ईस्वी में। होम रूल आंदोलन का सूत्रपात कब हुआ? 1916 ईस्वी में। अखिल भारतीय होम रूल आंदोलन के प्रवर्तक कौन थी? Doctor Annie Besant. बाल गंगाधर द्वारा आरंभ की गई पत्रिका कौन सी थी? केसरी। भारतीय इतिहास में 1911 का क्या महत्व है? राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरण। अनुशीलन समिति किससे संबंधित है? पी के मित्रा से। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन कब हुआ? 1907 ईस्वी में। मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? समीमुल्ला एवं आगा खान ने। स्वदेशी आंदोलन किस कारण आरंभ हुआ? बंगाल विभाजन के विरोध में। बंगाल विभाजन के विरोध में विद्रोह का संचालन किसने किया था? सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने। लखनऊ समझौता कब हुआ? 1916 ईस्वी में। निष्क्रिय विरोध का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? अरविंदो घोष ने। 1906 ईस्वी को कांग्रेस कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? दादाभाई नौरोजी ने। 1908 ईस्वी को बाल गंगाधर तिलक को कितने वर्ष की जेल हुई? छह वर्ष की। बंगाल से बिहार कब पृथक हुआ? 1912 ईस्वी में। राजनीति स्वतंत्रता की प्राणवायु है, यह शब्द किसने कहे? अरविंद घोष ने। मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास कब हुआ? 1908 में। लॉर्ड हार्डिंग द्वारा बंगाल का विभाजन कब रद्द हुआ था? 1911 ईस्वी में। 1916 ईस्वी में मुस्लिम लीग और कांग्रेस के मध्य समझौता किसने कराया था? डॉक्टर एनी बीसेंट ने। अलीपुर बम कांड में अरविंद घोष का बचाव किस वकील ने किया? सी आर दास ने। सूरत अधिवेशन कब हुआ? 1907 ईस्वी में। मोहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एकता का दूत किसने कहा था? सरोजनी नायडू ने। गीता रहस्य नामक ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया है? बाल गंगाधर तिलक के द्वारा।
कामागाटा मारू क्या था? कनाडा की यात्रा पर निकला हुआ एक जहाज़ था। किस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की शीर्ष गीत वंदे मातरम था? स्वदेशी आंदोलन। अनुशीलन समिति क्या थी? एक क्रांतिकारी संगठन। भारत में गर्मदलीय आंदोलन का जनक किसे माना जाता है? बाल गंगाधर तिलक को। महाराष्ट्र में गणपति उत्सव का शुभारंभ किसने किया? बाल गंगाधर तिलक ने। पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? लाला लाजपत राय को। मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? आगा खान। गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी? 1913 में। महाराष्ट्र में होम रूल आंदोलन किसने चलाया था? बाल गंगाधर तिलक ने। महात्मा गांधी ने सत्याग्रह क्रियाविधि सर्वप्रथम कहाँ प्रयुक्त की? चंपारण में। सॉन्डर्स की हत्या किसने की थी? भगत सिंह ने। किस वर्ष मुस्लिम लीग ने एक पृथक राष्ट्र का संकल्प लिया? 1940 ईस्वी में। भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव कब पारित हुआ? 1942 ईस्वी में। 1947 ईस्वी के बाद किस राज्य को भारत संघ में सैनिक कार्रवाई द्वारा बलपूर्वक मिला लिया गया था? हैदराबाद को। सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में दिल्ली चलो का नारा कब दिया था? 1945 ईस्वी में। असहयोग आंदोलन का शुभारंभ कब हुआ था? 1920 में। असहयोग आंदोलन क्यों वापस लिया गया? चौरा चौरी में हुई हिंसक घटना के कारण। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब और कहां हुआ? 1919 ईस्वी में अमृतसर में। रॉलेट एक्ट कब पारित हुई? 1919 ईस्वी। गांधी इरविन समझौता कब हुआ? 1931 ईस्वी में। गांधी इरविन समझौता किससे संबंधित था? सविनय अवज्ञा आंदोलन से। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन। काकोरी ट्रेन डकैती के नायक कौन थे? रामप्रसाद बिस्मिल। स्वराज दल की स्थापना किसने की? मोतीलाल नेहरू और वी आर दास ने। साइमन कमीशन भारत यात्रा पे कब आया? 1928 में। किस अधिनियम में भारत में पहली बार संघीय संरचना प्रस्तुत की गई? 1935 का अधिनियम। 23 फरवरी 1942 ईस्वी में रॉयल इंडियन नेवी के विद्रोहियों को आत्मसमर्पण के लिए राजी किसने किया था? सरदार पटेल एवं मोहम्मद अली जिन्ना ने।
जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश किसने दिया? जनरल डायर ने। महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने। 15 अगस्त उन्नीस ईस्वी को भारत ने अपनी आज़ादी का पहला जश्न कहाँ मनाया था? कलकत्ता में। भारत व पाकिस्तान के बीच विभाजन की योजना किसके तहत हुई थी? माउंटबैटन योजना। स्वतंत्र भारत का पथ, स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल भारतीय कौन था? सी राजगोपालाचारी। गांधी जी किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने लंदन गए थे? द्वितीय गोलमेज सम्मेलन। असहयोग आंदोलन के शुरू होने के समय भारत के वाइसरॉय कौन थे? Lord Chelmsford. India for Indian नामक पुस्तक किसने लिखी है? चित्तरंजन दास ने। जनरल डायर की हत्या किसने की थी? ऊधम सिंह ने। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना कब हुई? 1921 ईस्वी में। डांडी यात्रा में गांधी जी ने कितनी दूरी तय करके नमक कानून का विरोध किया था? तीन सौ पचासी किलोमीटर। जलियांवाला बाग कांड के समय भारत के वाइसरॉय कौन थे? लॉर्ड चेम्सफोर्ड। किसे लाल कुर्ती के नाम से जाना जाता है? खुदाई खिदमतगारों को। 1919 ईस्वी में पंजाब में हुए अत्याचारों के फलस्वरूप किसने ब्रिटिश सरकार से प्राप्त सर की उपाधि लौटा दी थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने। डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक किसने लिखी है? जवाहरलाल नेहरू ने। स्वराज पार्टी की स्थापना कहाँ की गई थी? इलाहाबाद में। इंडियन लिबरल फेडरेशन की स्थापना किसने की? 1932 ईस्वी में महात्मा गांधी ने। 21 अक्टूबर 1943 ईस्वी को स्वतंत्र भारत की आजाद हिंद सरकार की घोषणा कहाँ की गई? सिंगापुर में। भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? चर्चिल। उन्नीस ईस्वी के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1938 का अधिवेशन कहाँ हुआ? हरिपुरा में। 1927 ईस्वी की बटलर कमेटी का उद्देश्य क्या था? भारत सरकार व देशी राज्यों के बीच संबंध सुधारना। करो या मरो का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी ने। 1931 ईस्वी के कराची अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता किसने की थी? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। भारत में साइमन कमीशन का बहिष्कार का क्या कारण था? इसके सभी सदस्य अंग्रेज थे। किस आंदोलन में सरदार पटेल ने मुख्य भूमिका निभाई? बारदोली सत्याग्रह।
भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव आलेख किसने बनाया था? महात्मा गांधी ने। स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान साबरमती आश्रम किस शहर के निकट था? अहमदाबाद के। किस सैनिक ने अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह आरंभ किया? मंगल पांडे ने। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह कहाँ प्रारंभ हुआ? बैरकपुर से। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? मंगल पांडे ने। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का कानपुर में नेतृत्व किसने किया? नाना साहब ने। इसी विद्रोह की महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी? हिंदू मुस्लिम एकता। विद्रोह का मुख्य कारण क्या था? चर्बे, चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग। बेगम हजरत महल ने किस स्थान से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया? लखनऊ से। इस विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? Lord Canning. रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या था? मणिकर्णिका। बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? नेता कुंवर सिंह ने। नेता कुंवर सिंह की मृत्यु कब हुई? 9 मई अठारह सौ अट्ठावन में। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय कौन से उर्दू कवि थे? मिर्जा गालिब। इस आंदोलन, यह आंदोलन किस कारण से असफल रहा? केंद्रीय संगठन की कमी तथा पूर्व योजना का ना होना। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का किसने षड्यंत्र की संज्ञा दी? जेम्स आउट्रम और डब्ल्यू टेलर ने। इलाहाबाद को किसने आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? लॉर्ड कैनिंग ने। गडकारी विद्रोह का केंद्र कौन सा था? कोल्हापुर। किस इतिहासकार ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा था? वी डी सावरकर ने। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की असफलता के बाद बहादुर शाह दो को किस स्थान पर निर्वासित कर दिया गया था? रंगून में। किसकी वीरता से प्रभावित होकर ब्रिटिश अधिकारी ह्यूग रोज ने कहा कि भारतीय क्रांतिकारियों में यह अकेली मर्द है? रानी लक्ष्मीबाई। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति का चिन्ह क्या निश्चित किया गया था? कमल व चपाती। किसने कहा कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के लिए भारतीय जनता की क्रांति है? कार्ल मार्क्स ने। इस विद्रोह के समय जगदीशपुर के राजा कौन थे? कुंवर सिंह। मंगल पांडे को फांसी कब दी गई? 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन में। संन्यासी विद्रोह का उल्लेख किस उपन्यास में किया गया है? आनंद मठ में। किसने कहा कि कांग्रेस के लोग पदों के भूखे राजनीतिज्ञ हैं? बंकिम चंद्र चैटर्जी ने। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में दिल्ली का नेतृत्व किसने किया था? बहादुर शाह जफर ने। तात्या टोपे का वास्तविक नाम क्या था? रामचंद्र पांडुरंग।
दादा भाई नारोजी ने किस समिति की स्थापना की? भारतीय सुधार समिति की। भारतीय सुधार समिति की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ सत्तावन में। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के अठारह से 1905 की अवधि को क्या कहा जाता है? उदारवादी चरण। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? 28 दिसंबर अठारह ईस्वी को। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ए ओ ह्यूम के द्वारा। तो दोस्तों ये थे थोड़े से सवाल भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के ऊपर, और इसमें ज़्यादातर वही क्वेश्चन मैंने कवर करे हैं जो अक्सर एग्जाम्स में पूछे गए हैं। कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी कवर किए हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आप पहली बार देख रहे हैं UPSC logix के वीडियो तो सब्सक्राइब करिए इस चैनल को। यदि आप रेगुलर विजिटर हैं और आपने बेल आइकॉन नहीं दबाया है तो बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाइए। हिंदी के भी वीडियोज़ इस चैनल पे अक्सर मैं डालता हूँ, और यदि आपको वीडियो पसंद आया तो शेयर ज़रूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ, जिस किसी भी फेसबुक ग्रुप में आप इन्वॉल्व हैं। देखने के लिए धन्यवाद और जय हिंद।